नमस्कार। प्रस्तुत है जैक द्वारा आज आयोजित 2024 में क्लास एट के एस ए वन एग्ज़ाम के मैथ्स के हल प्रश्न पत्र का पार्ट फोर वीडियो। इससे पहले मैंने पार्ट वन से लेके पार्ट थ्री वीडियो तक प्रस्तुत किया है, जिसमें प्रश्न संख्या एक से लेके तीस तक के प्रश्नों को हल किया है। अब इस चौथे पार्ट में प्रश्न संख्या इकतीस से लेके चालीस तक के प्रश्नों को हल करने जा रहा हूँ। साथ ही यह भी बता दूँ कि यह परीक्षा सिर्फ़ एसओई एवं प्रखंड स्तरीय आदर्श विद्यालयों के लिए ही आयोजित किया गया था। तो चलिए प्रश्नों को हल करता हूँ और मेरी कोशिश होगी कि पूरे विस्तार से आपको समझाते हुए प्रश्नों को हल करूँ। और साथ ही साथ चूँकि ये सारे प्रश्न एमसीक्यू हैं तो परीक्षाओं में एमसीक्यू प्रश्नों के लिए आ, समय सीमित होता है। तो मैं कोशिश करूँगा कि प्रश्नों को जो हल करूँ तो उसकी ट्रिक भी आपको बताऊँ कि कम से कम समय में कैसे इन प्रश्नों को हल किया जा सकता है। प्रश्न संख्या 31 निम्नलिखित में से कौन संख्या दो से विभाज्य है? तो हमें दो से विभाज्यता, दो की विभाज्यता जाननी होगी। तो दो की विभाज्यता क्या है? चलिए मैं लिख भी देता हूँ, दो से विभाज्यता। यदि आपने पहले नहीं पढ़ा है तो अभी इसे जान लें। यदि आ, संख्या की इकाई इकाई स्थान इकाई स्थान पर आ, दो हो, चार हो, छह हो, आठ हो या शून्य हो तो संख्या दो से विभाज्य होगी।
देखिए, मैं फिर से एक बार पढ़ रहा हूं, दो से जो विभाज्यता है, यानी दो से विभा विभाजित होने की शर्त है, जो जांच है वो ये है, यदि संख्या की इकाई स्थान पर दो, चार, छह, आठ या शून्य हो तो संख्या दो से विभाज्य होगी। तो अब आप देखिए चारों ऑप्शन को, यहां पर इकाई है आठ, यहां पर है नौ, यहां पर एक है, यहां पर भी एक है। तो शर्त के अनुसार सिर्फ इसमें इकाई में ये आठ है, तो ये ए ही हमारा आंसर है, अर्थात ये 98 दो से विभाज्य होगी। अब प्रश्न संख्या बत्तीस देखिए, स्क्वायर रूट ऑफ 156.25, एक सौ छप्पन दशमलव दो पांच का आ, आपको वर्गमूल निकालना है, इसका मान है। तो इसका आ, जो तरीका है वो ये है, देखिए आ, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच है ना, इसको इस तरह से करते हैं, ये भाग विधि में हम लोग निकाल रहे हैं। तो ये यहां से यहां करेंगे, एक बार हो जाएगा, एक ये अकेला, और इधर से इधर। चलिए एक बार फिर से मैं इसे मिटा के आपको दिखाता हूं। यहां पर लिख रहा हूं एक सौ छप्पन दशमलव दो पांच। भाग विधि जो होती है इसे हम गुना विधि से भी निकाल सकते हैं। गुना विधि से निकालने के लिए हमें पहले दशमलव हटाकर और उसे अभाज्य गुणनखंड, गुना विधि नहीं, सॉरी मैं गलत बोल गया, अभाज्य गुणनखंड विधि से भी निकाला जा सकता है। इसका दशमलव हटा के और ये जो संख्या होगी इसका हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे और निकल जाएगा। तो ये जो भाग विधि है, यहाँ क्या करते हैं हम पहले दाहिने से बाएं ओर यहाँ पर जो पूर्ण संख्या है उसमें बार लगाते हैं, जोड़ा बनाते हैं, और ये दशमलव के बाद बाएं से दाहिनी ओर। तो इस तरह से हम निकालेंगे, एक यहाँ पर एक एका एक हो गया, एक, और ये माइनस ये शून्य हो गया, ये जोड़ देते हैं एक और दो, एक और एक, और यहाँ खाली जगह छोड़ते हैं, यहाँ पर उतारेंगे यहाँ पर छप्पन, और ये अब जाएगा कितनी बार, दो बार।
तो ये हो जाएगा चौवालीस। तो ये छः से चार घटाएँगे दो, पाँच से चार घटाएँगे तो एक, और यहाँ पर ये दो जोड़ हम दो को जोड़ देते हैं, तो दो और दो चार और ये दो, एक स्थान यहाँ पर खाली रखते हैं। ये दशमलव इसके बाद है तो यहाँ पर दशमलव हमने रखा। अब ये पूरा जोड़ा उतार, उतारते हैं तो ये पच्चीस आ गया। अब यहाँ पर क्या बैठाएँगे हम, आप बैठा कर देखिएगा, ये आएगा पाँच, तो ये पाँच से गुना करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे पाँच, तो पाँच पचे पच्चीस का पाँच हाथ में रहा हासिल दो, पाँचों के बीस और दो बाईस का दो हाथ में रहा दो, पाँच दूनी दस और दो बारह, तो ये आ गया हमारा बारह दशमलव पाँच। एक तो ये आ, हमारा निकालने का यही तरीका है भाग द्वारा, और दूसरा तरीका है अभाज्य गुणनखंड के द्वारा। तो अभाज्य गुणनखंड में हम क्या करेंगे कि दशमलव अभी हटा देंगे, तो ये लिखेंगे ये इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस। अब इसका हम अभाज्य गुणनखंड करते जाएँगे, इस तरीके से भी इसका निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका अर्थ ये हो गया एक सौ छप्पन दशमलव दो पाँच, इसका अर्थ ये है कि इसको हम ऐसे लिखेंगे एक एक पाँच छः दो पाँच दशमलव हटाएँगे तो ये सौ हो जाएगा। तो हम इसका पहले निकाल लेंगे, है ना, ठीक है। उसके बाद जो आएगा उसमें दाहिनी ओर से दो अंक बाईं ओर आके दशमलव बैठा देंगे। तो दोनों तरीके से निकाल सकते हैं। अब एमसीक्यू क्वेश्चन जो आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में आ रहा है या यहाँ भी समय आ, कम है, तो वहाँ पर हम एक ट्रिक भी अपनाएँगे, ठीक है ना। इस तरह से निकालने की बजाय हम सीधे गुना करके देख लेंगे, जो थोड़ा सा आसान होगा। तो सभी को गुना करके हम लोग चेक करेंगे तो उससे भी हमारा निकल जाएगा। यानी पच्चीस दशमलव पाँच को फिर से पच्चीस दशमलव पाँच से गुना करेंगे, पंद्रह दशमलव पाँच को फिर से पंद्रह दशमलव पाँच से गुना करेंगे, बारह दशमलव पाँच को फिर बारह दशमलव पाँच से गुना करेंगे। तो हम देखेंगे कि बारह दशमलव पाँच को बारह दशमलव पाँच से गुना करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए, आपको जो भी अच्छा लगता है, जो भी विधि, उस विधि से आप आंसर निकाल सकते हैं।
प्रश्न संख्या तैंतीस, ये बड़ा आसान सवाल है। इस व्यंजक में हमें बताना है कि पदों की संख्या कितनी होगी। तो पदों की संख्या हम इस तरह से गिनते हैं, ये एक, ये दो और ये तीन, है ना। ये जोड़ और घटाव से जब अलग होते हैं ना, जुड़े रहते हैं, तो हम उनको अलग-अलग गिनते हैं। तो यहाँ पर तीन पद है, ये तीन है। प्रश्न संख्या चौंतीस में आइए, तीन बटे चार और एक के बीच कितनी परि, परिमेय संख्याएँ होंगी। यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया है, आ, ये आ, संख्याएँ, चलिए तो हम जानते हैं कि दो परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य यानी अनंत संख्याएँ, परिमेय, अनंत परिमेय संख्याएँ होती हैं। प्रश्न संख्या पैंतीस, दो सौ के वर्ग में शून्यों की संख्या क्या है? तो जब भी हम वर्ग करते हैं तो शून्यों की संख्या दुगनी हो जाती है। तो यहाँ पर दो है तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। प्रश्न संख्या छत्तीस, तो इसका सामान्य रूप, तो सामान्य रूप ऐसे हम इसको करते हैं, एक सौ गुना सात सात सौ, दस गुना एक दस जोड़ आठ, और सभी को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सात सौ अट्ठारह, ये सी नंबर। सैंतीस नंबर में देखिए, निम्न में कौन सी संख्या घन नहीं है? तो अब हम पहला ए ऑप्शन से चेक करते हैं, तो यहाँ शून्यों की संख्या दो और दो चार है, लेकिन हम जानते हैं कि अगर घन में ला, आ, संख्या के अंत में अगर शून्य है तो वो या तो तीन होंगे या छह होंगे या नौ होंगे, यहाँ तो सिर्फ चार है, तो ये संख्या घन नहीं है, बाकी ये तीनों घन है। आ, प्रश्न संख्या अड़तीस देखिए, यहाँ one plus three plus five plus seven plus nine plus eleven plus thirteen plus fifteen plus seventeen plus nineteen का योग है। तो हम देख रहे हैं कि ये संख्याएँ हैं कौन सी, किस प्रकार की संख्या है, तो ये लगातार विषम संख्याएँ हैं और एक से शुरू हो रही है, बिल्कुल शुरू से, प्रथम से। तो कितनी प्रथम, प्रथम से कितनी विषम संख्याएँ हैं गिनिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। तो इसका ये फॉर्मूला है कि हम ये जो दस संख्याएँ हैं इसका हम वर्ग कर देंगे, यानी एक सौ, है ना।
अभी तो मान लीजिए आप इनको आ, बहुत ज़्यादा नहीं है, आप जोड़ेंगे, जोड़ के भी निकालेंगे तो हमारा 100 आपका आ जाएगा, लेकिन उसमें ज़्यादा समय लगेगा, उतने करने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा, यहाँ पर दस, दस ही अंक संख्याएँ दी गई हैं, हो सकता है यहाँ पर आपको 15 या 20 संख्याएँ दे दी गई होती, तो फिर आप अगर ऐसे जोड़ेंगे तो निकालना थोड़ा दिक्कत होगा, जोड़ने में समय लगेगा काफी। तो ये फॉर्मूला ही है कि प्रथम विषम संख्याओं का योग, लगातार विषम संख्याओं का जब योग करते हैं तो हम जितनी संख्याएँ हैं उसका वर्ग कर देते हैं। चलिए अब उनचालीस नंबर देखिए, 40 और 50 के बीच स्थित एक पूर्ण वर्ग है, तो हमें याद भी है, आप देखिए 7 का हमारा वर्ग होता है उनचास, है ना, तो ये उनचास है। अब ये 40 नंबर, उसको ध्यान से देखिए, एक दशमलव चार एक आठ गुना दस का घात चार का सामान्य रूप है। तो देखिए इसे एक दशमलव चार एक आठ गुना ये दस का घात चार मतलब एक पर चार शून्य, एक दो तीन चार, और ये गुना कैसे करते हैं, एक चार एक आठ, शून्य कितना है इसको गिनेंगे, एक दो तीन चार, तो इस दशमलव के यहाँ से उठा के चार अंक इधर लाएँगे। तो यहाँ से जब उठा रहे हैं तो देखिए यहाँ एक दो तीन है, चौथा अंक तो नहीं है, तो यहाँ पर हम एक शून्य बैठा देंगे और यहाँ पर ये दशमलव आ गया, तो बाद में दशमलव रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये हमारा ये जो ऑप्शन है वो सही है। तो इस तरह से एस ए वन में आए क्लास एट के मैथ्स के प्रश्न पत्र का ये इकतालीस से लेके चालीस तक वाला चौथा वीडियो था और चालीस ही प्रश्न आते हैं। आशा है जो हमने आपको ट्रिक बताया, जो हल बताया, वो आपको आने वाली परीक्षाओं के लिए मददगार होगा। धन्यवाद।